अरे हम बुला रहे।
दोस्तों अभी जैसे ही मैं अपने घर के बाहर आया हूँ, मैं देख रहा हूँ जो करेले की बेल है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सूखी हुई दिख रही है, आप लोगों को भी दिख रही होंगी। बहुत ज़्यादा दोस्तों ये ख़राब हो चुकी है, तो हम लोग इसे भी अभी देखेंगे। इसके अंदर दवाई मारी है दोस्तों वैसे मैंने। तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि हमारे जो नींबू के पेड़ में बहुत ज़्यादा नींबू लगे हुए तो नहीं है, वैसे आठ से दस ही है, लेकिन काफ़ी बड़े साइज़ के आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे। साइज़ दोस्तों बहुत ज़्यादा बड़ा है इनका, और अभी ये छोटी है फिर भी और भी ज़्यादा बड़े होंगे दोस्तों। ये कुछ तो नींबू ऊपर में भी लगे हुए हैं, वो भी बहुत ज़्यादा बड़े हैं दोस्तों। और इधर अंदर में भी थोड़े से लगे हुए हैं, वहाँ भी दिखाता हूँ मैं। इधर एक केज भी बना हुआ था एक दोस्तों, यहाँ पे नेस्ट बना हुआ था, केज नहीं सॉरी। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे भी छोटे वाला एक है, और काफ़ी सारे दोस्तों इधर ही लगे हुए हैं। कुछ ऊपर है जहाँ मैंने देखा भी नहीं था, यहाँ तो गंदगी भी ज़्यादा दिख रही है दोस्तों। पानी की कूलर भी बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है, तो ये भी हम अभी चेंज कर लेंगे। तो इसे खोल लेते हैं और निकाल लेते हैं हम। दोस्तों हमने birds को थोड़ी देर पहले बाहर निकाला हुआ था, एक बच्चे को बाहर निकाला हुआ है, आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। और इसे हमने यहीं पे खिड़की के सामने खड़े रख दिया, तो अंदर से परिंदे बहुत ज़्यादा शोर कर रहे थे। तो हम लोग ने देखा कि क्या होता है अगर इन्हें बाहर रखा जाए तो। तो ये बहुत ज़्यादा शोर कर रहे थे, इसलिए मैंने बैकग्राउंड की वॉइस एकदम कम की हुई है। और फिर ये कोने में जाके छुप जा रहा था, इस वजह से मैंने इसे पकड़ लिया।
देखने दो उनको।
बहुत ही ज़्यादा दोस्तों अच्छी तरीके से तैयार हो चुके हैं ये बर्ड।
क्या चिल्ला रही उसकी ना।
और दोस्तों इस वाला, ये जो दूसरा वाला मैंने निकाला हुआ है, ये भी पूरी तरीके से इसे पर आ गए हैं और ये भी उड़ना सीख गया है थोड़ा-थोड़ा। पूरी तरीके से नहीं सीखा, लेकिन दोस्तों एक से दो दिन में ये भी उड़ने लग जाएंगे, क्योंकि पर पूरे आ गए हैं इन्हें और तैयार भी हो गए। इसलिए हम इन्हें खुले में छोड़ नहीं सकते, क्योंकि ये उड़ भी सकते हैं और कहीं भी भाग सकते हैं। दोस्तों हमने पानी की कुल्हड़ भी बाहर निकाली हुई थी, तो पानी भी रख देंगे हम थोड़ी देर बाद अभी। और birds जो है दोस्तों यहाँ पे बड़े मज़े से बैठे हुए हैं, तो थोड़ा सा दाना भी हम डाल देते हैं। काफ़ी देर हो गई है हमने दाना नहीं डाला था इस वजह से। दोस्तों थोड़ा सा दाना डाल देते हैं। दोस्तों ये दाना जो रहता है हमारा थोड़ा महंगे वाला होता है, क्योंकि इसमें सभी किस्म के सीड्स मिक्स रहते हैं, आपने देखे होंगे। नहीं तो कई लोग जो है एक ही किस्म का दाना खिलाते हैं, क्योंकि ये भी birds है दोस्तों, इन्हें भी हर किस्म का दाना खाने की आदत है इस वजह से। और ग्रास तो हम डालते ही रहते हैं रेगुलरली, और दूसरी चीज़ भी खिलाते हैं दोस्तों। हो सकता है कल हम चावल भी खिलाएंगे पके हुए, स्टीम राइस भी दोस्तों ये खाते हैं। तो चलिए अभी चलते हैं, आज की वीडियो इतनी ही थी।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का व्लॉग। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। और देखते रहिए दोस्तों razapets.